पर रुवेट्स नहीं है जादा से जादा लोगों की मदद की जा सके, लोगों को बचाए जा सके, खासकर जो लोग फसे हुए हैं, उन तक राहत सामगरी पहुंचाने के लिए हर व्यवस्ता की जा रही है, उन्होंने क्या कुछ कहा, आपको सुनाते हैं। जो हमारे पैदी जादी हैं, उस तरह की कुछ यहां पर देखेंगे, जल्दी जल्दी कोशिश होगी कि जो लोग अभी वेकरे से फस गया हैं, तो उनको मदद पहुंचा जाए हैं। जो बचाना प्राथमिक्ता है, कोई अगर मलबे में फसा है, जिसकी सांसे चल रही हैं, लेकिन देखें जो उत्रासिती आई है, जिस तरीके की तबाही और उसके मनजर इस वक्त आप देख रहे हैं। बहाओ और उसमें जो मलबा गिरा पहाडों से नीचे सडक पर लोग बहते चले गए। और भारी नुकसान और इसके अलावा मलिका ITBP के जो जवान हैं, इनका ये कहना है कि हो सौ लोग, सौ के सौ मौत के आगोश में समात सकते हैं। लोगों तक मदद पहुंच सके, लोगों को बचाया जा सके और ITBP की खास ट्रेनिंग भी होती है इस किसम के रेस्क्यू ऑपरेशन्स को पूरा करने के लिए, कि अगर इस तरह की कोई तरासदी आती है, डिजास्टर के वक्त किस तरह से ITBP के जवान लोगों को बचाते है किस तरह से उनका रेस्क्यू करते हैं, इसमें खास महारत हासल होती है, ITBP के जवानों को इसलिए यहां पर तैनात कर दिया गया है, ITBP के जवानों को ताकि वो लोगों को जादा से जादा मदद दे सके, हालकि प्रधानमती निरेंद्र मोदी खुद नजर बनाए हुए है और पलपल की वो जानकारी ले रहे हैं, अपडेट ले रहे हैं, और हमने आपको सुनाया कि CM3BP की रावत का क्या कुछ कहना है, उन्होंने कहा कि लोगों तक राहत और राहत सामगरी पहुचानी की हर व्यवस्ता कर ली गई है, और इसी से जुड़ी आपको हम तस्वीरे रहे हैं, रिस्क्यू ऑप्रेशन आप देखिए किस तरह से ITVP के जवान महापर लोगों का रिस्क्यू करने के लिए पहुचे, रिशी गंगा प्रोजेक्ट में 100 लोग काम कर रहे थे, रहत बचाओ और सर्च ऑप्रेशन भी जारी है, रहत बचाओ के अलावा सर्च ऑप् दूसरी तस्वीर उस दवाही के मंजर को आप देख रहे हैं, जो आज सुबा उत्रा खंड में मुची, और अपने साथ मलबे में 100 लोगों को बहा ले गई, ये ग्लेशियर देखे किस तरीके से उपर से नीचे पिगला, जोशी बट में पहुचे त्रिवेंज रावत का ब अफ़ाहों से ब्रहमित ना हो, CM3 वेंज रावत बार बार ये कह रहे हैं, क्योंकि उत्रा खंड में अब से पहले भी ऐसी आपदा आई है, तो आप किसी भी तरीके की कोई अफ़ा, कोई फोटो, कोई वीडियो पे ध्यान ना दे, लेकिन जिह इंदोस्तान पे सटी जानका सिर्फ आपको कि कैसे आज एक बार फिर प्रले उत्राखंड में देखने को मिला, जोशी मत में ग्लेशेर जो टूटा, कई लोगों के घर इसमें आ गया, इसकी जद में पावर प्रोजेक्ट तबाह हो गया, डैम तूट गया, और इसके अलावा अभी रेस्क्यू प्रदेश में आई बार से निपटने में मदद करेगी, और रिशी केश के पास मिलिटरी स्टेशन स्थानिय प्रशासन के साथ मिलकर बचाफ कारे में जुटा है, और देखे छे तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं, ग्लेशेर तूटने के बाद किस तरह से लुक्सान पहु अचाहे बांध तूटा उसकी तस्वीर भी आप देख रहे हैं, रेस्क्य ओप्रेशन भी जारी है लगातार, जो लोग मल्बे में फसे हो सकते हैं, उन्हें बचाने की कोशिश की जा रही है, और पूरे गाउं को वहां पर खाली कराय जा रहा है ताकि लोगों को किसी तरह करने के का नुकसान ना हो, और हरिद्वार तक जो है इस वक्त अलर्ट कर दिया गया है, आइटी बीपी के 200 जवान बचाफ कारे में जुटे हुए हैं, और यह बता जा रहे हैं कि 200 जवान सानिय प्रशासन की मदद से बचाफ कारे में जुटे हैं, एक टीम घस्तनास्थल पर मौझूद है और दूसरी टीम जो शिमत के पास तैनात है, जो लोगों को जागरुक करने का भी काम कर रही है, और स्थितिक और नियंतरन में करने के लिए लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है, और अब आईए पांच तस्वीर इस वक्त हम आपको दिखा र दिया गया, इसको देखते हुए पांच तस्वीर देखिए, सबसे बीच में जो इस वक्त तस्वीर देख रहे हैं, ये रिस्क्यू ऑपरेशन के आईटी वीपी की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, क्योंकि यहां लोगों को बचाया जा सके, जो लोग मलबे में दबे ह रिस्क्यू ऑपरेशन चलाया जारा, सर्च ऑपरेशन चलाया जारा, दरसल इस सर्च ऑपरेशन की तस्वीर आप देख रहे हैं, लोगों को ढूंडा जा रहा है, कौन कहा मलबे में, क्योंकि मलबा जो बहाव था, वो बहुत तेज था और इसके साथ लोग जो सौ इस पर काम कर रहे थे, वो बहते हुए चले गए, जिन्हें ढूनने की कोशिश की जारी है, सर्च ऑपरेशन इस वक चलाया जारा, बीच की जो तस्वीर है, उसकी है, सुबह साड़े दस बचे यह हाथ सवा, उस हाथ से की तस्वीर दिखाने ही, ग्लेशियर कैसे, उपर से नी होते हैं, रेस्क्यो ऑपरेशन के लिए तुरंट वहाँ पर स्वीर देख रहे हैं, सर्च ऑपरेशन चला रहे हैं, इस वक्त उन इलाकों में, जगों में, जहां से यह मलबा होता हुआ, गुजरा है, यह तस्वीर है, आप तक 9 लोगों की शब बरामद, एंटी आरफ में कन्फर्म किया है, देखिए, 9 लोगों की शब की बरामदगी हो चुकी है, इंटी आरफ की तरफ से बताया गया, घटनास्ताल पर सेम त्रिवेंद्र सिंग रावत पहुँचे, और यह तभी तरशा रहा था कि कोई बड़ा नुकसान बड़ी अन्होनी है यह, यह राज में एक बार फिर कुदरत का क्या है, देव भूमी में एक बार फिर देखने को मिला सचिव, आपदा सचिव, पुलिस अधिकारी और पूरी टीम आपदा कंट्रोल रूम में सित्य पर लगातार नजर बनाये हुए है, और साथी आपको बतादे कि ग्रेमंत्री अमिर्च शान ये भी सीम रावत से बात की है, उन्हेंने उत्राखन में आई इस प्राकृतिक आ बचाव कारे के लिए निकल गई है, और देव भूमी को हर संभव मदद दी जाएगे, और साथी प्रदानमंती नरेंद्र मोधी भी सीम रावत से बात कर चुके हैं, और लगातार स्थिती की समीक्षा कर रहे हैं, उन्हेंने सीम त्रिवेदर सिग रावत से बात की, और सीय भी कहा, बचाव और रहत का कारे का जाइजा लिया, और ये कहा कि पूरा देश उत्राखन के साथ है, और लगातार स्थिती को लेकर अपडेट ले रहे हैं, तो देखिए उत्राखन स्थिती पर ITBP का भी वयान सामने आ गया है, ये भी हम आपको बताएंगे, दस लोगों क कि मारे जाने की पूष्टी कर दी है, प्रोजेक्ट में सौ लोग काम कर रहे थे, डीजी, ITBP, केंद्रिय जल श्रक्ति मंत्री, गजेंद्र सिंग शेखावत हमारे साथ फोन लाइन पर जूट चुके, गजेंद्रिदी इस आपदा से सम्मंदित क्या जानकारी, क्या ब्रे इस प्लांट पर कितने लोग काम कर रहे थे, क्योंकि बताएं जारे सो संक्या है, डेर सो संक्या है, यह प्राइवेट कामपनी का इडल पावर प्रिजेक्ट बन रहा था, इसलिए मैं यह सूचना तो नहीं दे सकता, अधिकारी ग्रूप से कि वहां कितने लोग काम कर रहे लेकिन ऐसा पताए जाय है कि पजार से सो के लोग में पीछ मते हैं वहां, लेकिन यह जो है उसके कारण से क्योंकि यह प्रिजेक्ट जो है, धौली गंदा रिवर पर है, जो अलक नंदा की डिस्ट्रिबूटरी और बाद में अलक नंदा ते उपरियाग में आकर के और गं अलक नंदा में मिलती है, वहां निशित रुप से फ्लॉट लाइक सिचूएशन एक बार बनी थी, एक बार इस्तोरिकल यह आय गया था, लेकिन वहां से अप फ्लॉट पास हो गया है, वहां से वापस पानी का सामन इस तर पर आ गया है, नीचे है, उस से नीचे जो है, जो तो बहुत तोजी जो साथ में उन्होंने रिस्की ओपरेशन शुरू कर दिये थे, अलर्ट इशू कर दिये थे, अलर्ट इशू हो जाने के कारण से लोगों को कहा गया था कि आप एतियात बरते हैं नदियों के चेनारे पर न जाएं और अब जो है नीचे उससे नीचे कारण प्रियाग में, रुत्र प्रियाग में, उससे मीचे और आगे देव प्रियाग तक दियों से कुछ चाहिए उत्राखर में जमभी प्राकर्टि का आपता आई है आकलन ये किया जा रहा था कोई खोज कबड नहीं है कोई पता नहीं है आश्रंक का ये जताई जा रही है कि ये शायद ही जिन्दा बचे होंगे अठारा एक्टेर का ग्लेशेर एकदम से पानी में गिरा था उस साइट पर निश्चित रूप से नुक्सान हुआ है मेरी मानी मुख्यमंत्रीजी से भी बात हुई है पावर मिनिस्टर से भी बात हुई है और जो स्थानी प्रिशास्टन पर भी सबसे हम निरंतर संपर्क में सेंट्र वाटर कमिशन को भी हमने हाई अलट पर रखा है और सेंट्र वाटर कमिशन की सुचना के अनुसार अब जो है फ्लड लेवल तो आपस रिसीड होने लगया है बिलकुल चले बहुत शुक्रिया आपका गजेंजर जी एतियात बरतने की आवश्रक्ता है पानिक होने की आवश्रक्ता नहीं है यसीधे कहना है क्योंकि त्रिवेंज रावत भी यही कह चुके हैं कि इस तरीके की अफ़वाहों पर आप ध्यान मत दीजिए और इसी के साथ यहाँ एक ब्रेक के लिए रुक रहे हैं कबरों का सिलस्ला लगाता जारी है पीएम से दूरी मंता की सियासी मजबूरी बीजेपी के त्रिदेव चिनेंगे मंता से तख्त बंगाल में परिवर्दम के रत पर बीजेपी का विजेपत देखिए शंकनार मेरे साथ 4 बच कर 17 मिनट पर